नई वेबसाइट्स पे ट्रैफिक लाना बहुत ही डिफिकल्ट जॉब होता है। उस केस के अंदर आपका जो प्राइमरी काम होना चाहिए वो ये होना चाहिए कि आप किसी न किसी तरीके से गूगल को सिग्नल्स भेजे कि हमारा एग्जिस्टेंस होता है। और उस केस के अंदर अगर आपको इनिशियली ट्रैफिक ड्राइव करना है तो एक सबसे मेजर सोर्स जिसको मैं यूज करता हूं वो है Quora. तो एग्जैक्टली Quora के बारे में आप सभी जानते हैं, that is a forum website, लेकिन उसका यूज किस तरीके से करना है, कौन सी टॉपिक को आपको आंसर करना और कौन से टॉपिक में जाकर के आपको थोड़ा सा डिस्क्रिप्शन देके आपकी साइट का लिंक देना है जिससे कि आपकी साइट पर ट्रैफिक आना चालू हो जाएगा। तो गाइज ये सारी चीजें मैं आज इस वीडियो में डिटेल में एक्सप्लेन करने वाला हूं विथ लाइव प्रूफ कि मुझे कितना व्यूज आता है एक Quora के अकाउंट से, वो भी मैं यहाँ पे आपको दिखाऊंगा। सो गाइज अगर आप हमारे चैनल पे नए और सीखना चाहते हैं ब्लॉगिंग से related unlimited information without wasting time, तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और कमेंट करके अपने ओपिनियन बताना मत भूलिएगा। और वेरी इंपॉर्टेंट, फेसबुक के प्राइवेट ग्रुप को ज्वाइन डेफिनेटली कीजिएगा। अगर चांस मिस हो गया तो वहां पे क्लोज हो जाएगा क्योंकि हम करने वाले हैं बहुत सारे वहां पे लाइव सेशंस। लिंक यहां पे है और डिस्क्रिप्शन में भी है। चलिए चलता है डेस्कटॉप की स्क्रीन पे और मैं आपको स्टेप बाय स्टेप सारी चीजें एक्सप्लेन करूंगा। Let's go. So guys हम लोग हैं यहाँ पर डेस्कटॉप की स्क्रीन पे और यहाँ पर आप देख सकते हैं Quora का मेरा अकाउंट मैंने लॉगिन करके रखा है। अगर आपको नहीं पता है, कोई अगर बिगिनर है तो Quora एक फोरम के साइट से जो क्यू एन ए टाइप का होता है, आप वहां पे क्वेरीज को पोस्ट करते हैं, उसका आंसर कोई ना कोई देता है, राइट। तो Quora एक बहुत ही बेस्ट रिसोर्स है और अगर आपको किसी कीवर्ड को टारगेट करें, अगर बीच में कहीं Quora आ रहा है तो आप उसको इजीली बिट कर सकते हैं। अगर नहीं पता हो तो मैं आपको बता दूं। तो चलिए बात करते हैं एग्जैक्टली Quora पे आपकी स्ट्रेटेजीज क्या होनी चाहिए जिसके थ्रू आपकी साइट्स पे बैकलिंक्स और आपकी साइट की रैंकिंग धीरे धीरे बूस्ट होना चालू होती है। Because Quora एक पावरफुल सोर्स है जिसका डी अगर मैं बात करूं तो ये नाइंटी प्लस है, तो उस केस के अंदर आपको इसका एडवांटेज उठाना चाहिए कि कहीं ना कहीं से गूगल से गूगल को सिग्नल मिलेगा कि हाँ भाई ये साइट पे कहीं एग्जिस्टेंस करती है। तो उसके लिए करना क्या होता है, सबसे पहली चीज जो आपको करनी है, आपको Quora में जाना है, आपका प्रोफाइल क्रिएट करना है। जैसे कि मैंने बेसिकली एक अकाउंट बना के रखा है, I have around two to three accounts ऐसे, ठीक है। तो ये मैंने एक अकाउंट बना के रखा है जहां पे मैं बहुत सारे मिक्स के आंसर्स देता हूं, ठीक है। एक हफ्ते में तीन चार आंसर्स दे देते हैं, छोटा छोटा बना करके सौ दो सौ वर्ड का। तो इस तरीके का आपको काम करना है, एक प्रोफाइल बनाना है और प्रोफाइल बनाने के बाद आपकी जो भी सिलेक्टेड नीश है उसको आपको ज्वाइन कर लेना, ओके। तो यहाँ पे थोड़ा सा बैकग्राउंड है। इसके बाद आपको क्या करना है, मान लीजिए कि आपने कोई पोस्ट लिखा है वो है all about Bollywood movies, right. तो सबसे पहले काम क्या करना है, आपको Quora में आना है और यहां पर टाइप करना है बॉलीवुड मूवी, ओके। और इसके बाद आपको क्लिक करना है। जैसे आप इसको क्लिक करेंगे तो ऑलरेडी इसको आपको एंटर करना है और जैसे ही आप इसको एंटर करेंगे, let's refresh it, तो जैसे ही आप इसको एंटर करेंगे तो ऑलरेडी बॉलीवुड मूवी से रिलेटेड जो जो भी ग्रुप्स होंगे या फिर हाई रेटेड जो भी क्वेश्चंस होंगे वो सारे वहां पे दिखाएगा, ओके। तो मैंने इसको बॉलीवुड मूवी को टाइप किया, इसको रिफ्रेश किया। इसके बाद कभी भी जैसे मान लीजिएगा आप बॉलीवुड मूवीज के रिव्यूज के बारे में लिखते हैं, राइट। मैं लास्ट में मेरा एग्जांपल भी बताऊंगा आपको, एक स्क्रीनशॉट मतलब दिखाऊंगा कि एग्जैक्टली मुझे कितने व्यूज आते हैं इस अकाउंट के थ्रू। तो आप देख सकते हो, तो यहाँ पे बहुत सारे आपको यहाँ पे ग्रुप्स दिखते हैं, ओके। और ये वो ग्रुप्स है या फिर ऐसे ऐसी क्वेरीज हैं जिनको ऑलरेडी बहुत सारे लोग फॉलो कर रहे हैं। जैसे वन पॉइंट टू के करीबन बारह सौ लोग, it's kind of Facebook group जहां पे लोग ऑलरेडी ऐसे मूवीज में इंटरेस्टेड हैं वो यहाँ पर हैं। यहाँ पे देख सकते हैं interesting examples of movie mistakes in Bollywood. अगर आप ऐसा कुछ लिखते हैं तो सीधा आपको आना है इस तरीके का, जहां पे भी सबसे ज्यादा फॉलोअर्स मिलता है जो आपकी क्वेरी को मैच करता है उसको आपको क्लिक करना है।
उसको क्लिक करने के बाद देखना है कि कितने लोगों ने आंसर्स दिए, क्या सही में वाकई में यहाँ पे कुछ व्यूज आ रहे हैं नहीं आ रहे हैं। तो आप देख सकते हैं करीब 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 वन पॉइंट टू के फॉलोअर्स अगर आप कोई क्वेरी लिखते हैं तो ऑटोमेटिकली करीबन बारह सौ लोगों को तो इंस्टेंट मेल चला जाता है। अगर उन्होंने Quora से सब्सक्राइब करेगा तो उनको इंस्टेंट मेल चला जाता है, मतलब आपने जो क्वेरी दिया वो सीधा उनके अकाउंट में पहुंच गया। ओके, तो वहां पर आपको व्यूज आने के चांसेस ज्यादा है। पहले यहाँ पे एक ऑप्शन हुआ करता था जहां पे लोग दिखाते थे कि इसके इतने व्यूज हुए हैं और इतनी बार ओवरऑल देखा गया है क्वेरीज, लेकिन अभी इन्होंने हटा दिया है, अब इन्होंने इंडिविजुअल रखा। तो आप देख सकते हैं। तो यहाँ पे आपको क्या करना है, सीधा जाना है और यहाँ पे जाकर के आपको आपका जो पोस्ट है उसका आंसर लिख देना है। टोटल थोड़ा सा ब्रीफ समरी दो, बीच में से लिंक दो जो आपकी साइट को चलेगी, और फिर इसको पोस्ट कर देना है। और कुछ टाइम के बाद में आपको वहां से व्यूज आएंगे और व्यूज के बाद वहां से ट्रैफिक भी आएगा। उसके बाद बाद में करते पहले देखते हैं कि यहाँ पे जो लोगों ने आंसर्स दिया उसको कितना ट्रैफिक आने की प्रोबेबिलिटी है अगर उन्होंने इसका आंसर दिया। तो मान लीजिए कि ये बंदा है जिसने आंसर दिया अक्टूबर सेवनटीन, मतलब कब, करीब एक महीना पहले। एक महीना पहले इस बंदे ने आकर के यहाँ पे आंसर्स दिया है और उसका आंसर ये है इस तरीके से। इसने क्या कर दिया कि साइट के बारे में कुछ छह सात चीजें के बारे में उसने एक्सप्लेन किया और इसमें थोड़ा सा मोर करता हूँ एंड let's see कि कितना कुछ दे रखा है इसने। और आप देख सकते हैं थोड़ा सा इमेज चिपका दिया, एक एक लाइन लिखी है, मुश्किल से पचास वर्ड लिखे होंगे इसने, और सारे फोटोज आप देख सकते हैं सिक्सटीन पॉइंट टू, मतलब करीब करीब सोलह हजार बार ये क्वेरीज देखा गया है, इस पोस्ट को देखा गया। जैसे मैं देख रहा हूं तो एक और ऐड हो गया, और सिमिलरली वो बंदा चाहे तो उसकी साइट के लिंक बीच में दे सकता है। छिछोरे के मूवी का उसने रिव्यू दे रखा है, उसके लिंक दे दे। सोलह हजार का दस परसेंट भी गिने तो करीब करीब one hundred sixty people, I think सोलह हजार का सोलह सौ होता है, सिक्सटीन हंड्रेड होता है। तो इतने लोग भी अगर उसकी साइट पे गए होंगे तो कितना मासिव ट्रैफिक हो गया। और सिक्सटीन हंड्रेड उसकी साइट पे गया है, एवरेज सेशन गिने तो वो करीब करीब बत्तीस सौ पेज व्यूज के करीब करीब हो जाता है, राइट। तो सिमिलरली आपको ऐसे कुछ क्वेरीज फाइंड आउट करना जिसके मल्टीपल फॉलोअर्स और उसको जाकर के आपको आंसर करना, और बेटर आंसर कीजिए, मिनिमम फोर हंड्रेड वर्ड का होना चाहिए तो आपका पोस्ट इजीली क्विकली रैंक करता है। अभी यहाँ पे देख सकते हैं इस बंदे ने नवंबर सेवंथ को लिखा और इसके बाद इसको अपडेट भी किया, राइट। अभी देखते हैं, आ, शायद इसको तो फीड में डाल दिया, तो एनीवेज ये तो टू थाउजेंड फिफ्टीन की क्वेरीज है। तो इमेजिन कीजिए कि आप अभी इसको देख सकते हैं, आप करीब करीब seven hundred forty seven time upvote, मतलब इसको लोगों ने प्रमोट किया है, राइट। तो ऐसे ही आपको कुछ क्वेरीज और उसके आंसर्स लिखने और देखना है कि एग्जैक्टली कितना व्यूज आ रहा है। और इमेजिन कीजिए दूसरी क्वेरीज निकालता हूं मैं, जैसे कि आपने एस ई ओ के बारे में लिखा कुछ भी पोस्ट, ओके, आपको एस ई ओ टाइप करना, जैसे आप एस ई ओ टाइप करेंगे तो एस ई ओ से रिलेटेड आपको वहां पे क्वेरीज आएगी। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे, अब जैसे मुझे ये समझ में आ रहा है कि यहाँ पे best resources for learning about search engine optimization, करीब सिक्सटीन हंड्रेड फॉलोअर्स है। मैं चाहूँ तो मेरे एस ई ओ गाइड छोटा सा समरी निकाल के यहाँ पे आंसर दे सकता हूँ, तो वहां से मुझे ट्रैफिक आने की प्रोबेबिलिटी हो जाती है। तो ये है करीब करीब सिक्सटीन हंड्रेड इसके फॉलोअर्स हैं। इसका जो पहला पोस्ट है देखते हैं कि हम एग्जैक्टली इसके कितने व्यूज है। अभी आप देख सकते हैं टू थाउजेंड इलेवन के अंदर लिखा गया, बहुत ओल्ड है तो डेफिनेटली इसमें व्यूज होने के ज्यादा चांसेस हैं।
बट एनीवेज आपको यहाँ से आइडिया मिल जाता है। दो हज़ार अठारह के अंदर लिखा गया है पोस्ट, हो इसको देखते हैं, इसको एट टाइम्स अपवोट किया गया है और इसके कितने व्यूज यहाँ पे आया हुआ है। तो ये बंदे ने क्वेरी लिखा तो करीब करीब चार सौ पचास व्यूज आए, तो कहीं ना कहीं पैंतालीस का ट्रैफिक इसको जनरेट तो हो ही सकता है। ओके, अभी वो डिपेंड करता है आप कौन सी क्वेरीज को एड्रेस कर रहे हैं, किस टाइप की क्वेरीज लोग ढूंढ रहे हैं, तो इस तरीके से आपको फाइंड आउट करना, उसको आंसर देना है। ओके, अभी चलता हूं मैं मेरे अकाउंट के अंदर, मैंने एक्जैक्टली कितने इस अकाउंट के अंदर से कितनी बार आंसर्स किया, आप देख सकते हैं मैंने करीब बयासी, बयासी आंसर्स कर रखे हैं अलग अलग क्वेरीज से। अभी देखते हैं how to get AdSense approval, और उसको मैं ओपन करता हूँ, ये लिखा गया है नाइन्थ ऑफ नवंबर, मतलब इसी मंथ लिखा गया है। मैं इस Quora के पोस्ट को ओपन करता हूं एंड let's see, देखिए आप यहाँ पे देख सकते हैं मैंने ये मेरे पोस्ट का एक लिंक दे रखा है, मेरी साइट का लिंक दे रखा है, यूट्यूब का दे रखा है। अराउंड तिरेपन पीपल ने विद इन अ मंथ इसको देखा। अगर इसका मैं दस परसेंट भी गिनूं तो पांच से छह लोग सिर्फ एक पोस्ट से, अगर बयासी आंसर्स आप इमेजिन कर सकते हैं, हर एक के अंदर से अगर तीन तीन चार चार पे अगर व्यूज आते हैं तो अगर आपके पास हंड्रेड्स है तो ऑटोमेटिकली आपको थाउजेंड मतलब हंड्रेड यूजर्स, यूनिक यूजर्स आपकी साइट पे एवरीडे आने के चांसेस ज्यादा है। ओके, और यहाँ पे इस साइट का अगर ट्रैफिक देखना है तो चलिए हम देखते हैं यहाँ पे कि एग्जैक्टली Quora का जो मंथली ट्रैफिक है वो कितना, आप देख सकते हैं यहाँ पे it's close to around five hundred twenty eight million. Imagine कर सकते हैं इतना मिलियन, मतलब half of the billion search traffic इसका एवरी मंथ आता है। तो अगर आपके ऐसे पचास से साठ पोस्ट है तो हर किसी से अगर टेन सेकंड्स पे मैं काउंट, मतलब टेन यूजर्स पे अगर अपन काउंट करके चले या फिर चार यूजर काउंट करके चले तो भी आपकी साइट पे दो सौ से तीन सौ का ट्रैफिक आने की प्रोबेबिलिटी है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे क्या करता हूं मैं, बहुत सारे आंसर्स ऐसे देता हूं जहां पे मैं यहाँ पे कॉपी पेस्ट नहीं करना, नहीं तो आप बैन हो जाओगे, राइट। तो आपको बेटर क्या करना है, आपको रीराइट करना है कंटेंट को और उसमें से लिंक देना जो आपकी साइट को चली जाती है। ओके, अगर आपको देखना हो तो मैं आपको जैसे अभी यहाँ पे एटी टू मैंने आंसर्स दिए, राइट, यहाँ पे देख सकते हैं करीब करीब थर्टीन थाउजेंड टाइम्स मेरे जो लिखे हुए पोस्ट है उनको देखा गया, कितना, तेरह हजार बार। और इस मंथ में करीब करीब seven hundred fifty six people हैं जिन्होंने विजिट किया है मेरे आंसर्स को इन लास्ट ट्वेंटी टू डेज। अभी भी मंथ बचा मतलब थाउजेंड, तो थाउजेंड में से मैं अगर गिनूं तो भी मुझे सौ से दो सौ सिर्फ एक अकाउंट से, मैंने ज्यादा इसमें क्वेरीज नहीं लिखी है, तो एक अकाउंट से मुझे सौ से दो सौ यूनिक यूजर्स जो कि तीन सौ से चार सौ कन्वर्जन मेरे यूट्यूब चैनल पे जाता है, कहीं कहीं पे जाता है, तो इस तरीके से मुझे इस चीज का एडवांटेज हो जाता है। अगर आपको और स्टेट्स देखने हैं, चलिए चलते हैं, थोड़ा सा स्टेट्स और दिखा देते हैं। यहाँ पे स्टेट्स में जाकर के आप चेक कर सकते हैं कि आपकी साइट पे कितना ट्रैफिक इस मंथ में आया है या ओवरऑल आया था। आप देख सकते हैं अराउंड सिक्स हंड्रेड सिक्सटी व्यूज हुए हैं लास्ट थर्टी डेज के अंदर, कितने लोगों ने अफोर्ड किया आप देख सकते हैं। ये कौन सा दिन था, यहाँ पे करीब करीब ट्वेंटी थर्ड ऑफ अक्टूबर को सेवेंटी टू पीपल से मेरे सारे पोस्ट को लिखा है। अगर उसमें से पंद्रह बीस लोग भी मेरी साइट पे गए हो तो उससे पचास से सौ व्यूज का कन्वर्जन सिर्फ एक डे का हो सकता है। ओके, सिमिलरली यहाँ पे भी हो सकता है, आप देख सकते हैं ये हाई स्पाइक्स है, कुछ लो स्पाइक्स है। तो इस तरीके से आपको कुछ क्वेरीज फाइंड आउट करना जिसके ऑलरेडी फॉलोअर्स है, उसमें जाकर के आपको आपके पोस्ट का आंसर देना। अगर आप बिगिनर हैं तो बेस्ट प्रैक्टिस कंसिडर कीजिएगा, पोस्ट पब्लिश करने के बाद ये छोटी छोटी चीजों में इसको शामिल कर दीजिएगा। तो ये तो बात हुई थी Quora की, और Quora में एग्जैक्टली आप किस तरीके से ट्रैफिक ला सकते हैं। और ये एक एग्जाम्पल है मेरे अकाउंट का जहां पर मैं एक मेरे स्पेसिफिक क्वेरीज को एड्रेस करता हूं। सो I hope कि गाइज आपको यहाँ पे कुछ बहुत सारी इन्फॉर्मेशन समझ में आई होगी, क्योंकि अब नेक्स्ट हम जो बात करने वाले हैं वो ऐसे किसी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म के बारे में कि वहां से आप कैसे ट्रैफिक ड्राइव कर सकते हैं। सो आज के लिए इतना। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो कमेंट करके बताइएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा और बेल आइकन डेफिनेटली बताइएगा, अदरवाइज आप फ्यूचर के वीडियोस मिस कर सकते हैं। आज के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे अगले वीडियो के अंदर, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।